दोस्तों, कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिहाज से दिन जैसे जैसे ढल रहा है और जिस तरीके से दिन ढलने को आया है, तस्वीर जो है वो बिल्कुल साफ हो चुकी है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में किसने कितना अच्छा प्रदर्शन किया, ये रिपोर्ट कार्ड तो पहले ही बहुत पहले मीडिया ने जारी कर दिया था, हालाँकि सर्वे में कुछ और सामने आया। अब कांग्रेस कर्नाटक में जीतती हुई दिख रही है और भाजपा हार रही है। दोस्तों, ये निश्चित हो गया, तय हो गया, ये कहा जा सकता है। ये हम इतने दावे के साथ इसलिए कह रहे हैं क्योंकि चुनाव आयोग ने तो अपने आंकड़ों में कांग्रेस की जीत सुनिश्चित कर ही दी है, वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हार स्वीकार कर ली गई है। जी हाँ दोस्तों, किसी और नेता ने नहीं बल्कि सीएम रहे, क्योंकि अब तो क्योंकि जो भी पार्टी जीतेगी उन्हीं का सीएम बनेगा। तो भाजपा के मुख्यमंत्री रहे बसवराज बोम्मई ने कर्नाटक में भाजपा की हार को कबूल कर लिया है दोस्तों। हालाँकि अभी भी ऐसा कहा जा सकता है कि वो मुख्यमंत्री के पद पर विराजमान है, तो कह लीजिए कि भाजपा के सीएम ने अपनी हार जो है कबूल ली है। अब उन्होंने कहा क्या है ये आपको इस खबर में हम बताएँगे। अभी तक की बड़ी खबर है जो हम आपको बता रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation न्यूज़ 24 ने बसवराज बोम्मई का बयान ट्वीट किया है दोस्तों, और ये जो बयान है ये उन्होंने मीडिया के सामने आते हुए दिया है। बहुत ही लटका हुआ उनका चेहरा नजर आया, मुरझाए हुए से नजर आए। इससे पहले बताया जा रहा था कि पार्टी ऑफिस में मंथन करने के लिए सभी नेताओं को बुलाया है कि आखिर हार हुई कैसे। तो नतीजे जारी होने के बाद बसवराज बोम्मई पहली बार मीडिया से मुखातिब हुए हैं और उन्होंने रुझानों में अपनी हार जो है दोस्तों उसको कबूल कर लिया है, उसको स्वीकार कर लिया है। उन्होंने कह दिया है कि हाँ, हमसे आ, हमारी जो मेहनत है उसमें कहीं ना कहीं कमी रह गई है, हम आगे देखेंगे कि कहाँ कमी रही है। बसवराज बोम्मई ने क्या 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 कहा है दोस्तों वो सुनिए। बसवराज बोम्मई ने कहा है कि हम लोकसभा चुनाव में मजबूती के साथ वापसी करेंगे, हम हार की समीक्षा करेंगे, आगे की नई रणनीति हम तैयार करेंगे। देखिए, लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भी कर्नाटक विधानसभा चुनाव को अहम माना जा रहा था दोस्तों, क्योंकि लोकसभा चुनाव होने में अब बहुत कम समय बाकी रह गया, 2024 में चुनाव है। ऐसे में 2023 का पहला विधानसभा, बड़ा विधानसभा चुनाव हारना, सोचिए, हिमाचल भी इससे पहले हारी बीजेपी, अब कर्नाटक हार गई है। उन्होंने ये भी कहा है कि पार्टी का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा। हालाँकि देखिए, हम बार-बार ये कह रहे हैं कि हार गई है, वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अभी बहुमत का आंकड़ा जो है वो कांग्रेस ने पार कर लिया। हालाँकि अभी भी रुझान आ रहे हैं, लगातार रुझान आ रहे हैं और उसमें कांग्रेस जो है जीत की तरफ आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। फिलहाल भाजपा की तरफ से बसवराज बोम्मई ने हार को स्वीकार कर लिया है कि भाजपा कर्नाटक में हार रही है। हालाँकि उनका यह भी कहना है कि अभी हम चुनाव के नतीजों का इंतजार कर रहे हैं, आ, देखते हैं कि चुनाव में क्या आगे परिणाम जो है निकलकर सामने आता है, क्या आंकड़े निकलकर सामने आते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं उनको ये आभास हो गया है कि आंकड़े अब दिन जैसे जैसे ढलेगा जितने भी बढ़ते जाए, लेकिन उसमें भारतीय जनता पार्टी के जीत के आसार बहुत कम है और बसवराज बोम्मई इसीलिए मीडिया के सामने खुद आए और उन्होंने जो कहा है दोस्तों वो हमने आपको बताया है। फिलहाल ये बहुत बड़ी खबर है कि भाजपा की तरफ से हार को कबूल लिया गया है। अब भारतीय जनता पार्टी के जितने भी दिग्गज नेता जो स्टार प्रचारक के तौर पर कर्नाटक में गए थे, उनकी तरफ से हार का कबूलनामा कब तक सामने आता है, इस बात का इंतजार बरकरार है। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।